Hello friends, welcome to my YouTube channel blog bus. तो इंडियन Railway की काफ़ी अच्छी वैकेंसी जो मानी जाती है Railway Loco pilot और टेक्नीशियन। तो इस बार Loco pilot की वैकेंसी है जो आ चुकी है और इसमें सीटों की संख्या जो मानी जा रही है काफ़ी कम है पिछले बार की वैकेंसी के अनुसार। और जो भी कैंडिडेट जो है पिछले बार 2018 का नोटिस अगर देखे होंगे तो Loco pilot की संख्या करीब छब्बीस हज़ार और टेक्नीशियन की संख्या करीब पैंतीस अप्रोक्स अगर आपको याद होगा तो सी वो टोटल सीटों की संख्या जो थी वो चौंसठ हज़ार सीटों की संख्या थी। तो इस वैकेंसी में सीटों की संख्या काफ़ी कम है। कैंडिडेट के द्वारा इस पे काफ़ी सोशल मीडिया वगैरह पे अभी ट्रोलिंग किया जा रहा है Railway को कि सीटों की संख्या को बढ़ाया जाए और कोचिंग संस्थानों की भी ज़ोर शोरों से लगे हुए कोचिंग संस्थान भी इसमें कि सीटों की संख्या को बढ़ाया जाए। और हर एक डिस्ट्रिक्ट वगैरह में पटना में आज ही के दिन सत्ताईस तारीख के दिन पटना में धरना वगैरह भी दिया गया सीटों की संख्या को बढ़ाने के लिए। तो ये जो वैकेंसी है अभी विवादों से घिरी हुई है क्योंकि काफ़ी एक जो वैकेंसी मानी जा रही है 2018 के बाद मैक्सिमम आप देखें तो छः सालों के बाद ये वैकेंसी आई है। और छः सालों के बाद वैकेंसी आने के बाद भी ये पाँच हज़ार नौ सौ के करीब वैकेंसी मानी जा रही है, जो कि छः हज़ार अगर आप मान सकते हैं तो काफ़ी कम वैकेंसी है। और इंडियन Railway को देश का सबसे बड़ा नियोक्ता माना जाता है। अगर कोई कैंडिडेट समझे कि सबसे ज़्यादा वैकेंसी जो है और देश में युवाओं को सबसे ज़्यादा नौकरी जो है देने का जिम्मा मान के चला जाए तो सबसे ज़्यादा जो कैंडिडेट है वो Railway को ही प्रेफर करते हैं अपने कंपटीशन के लिए। और ये एक ऐसा डिपार्टमेंट है जिसमें अधिकतर बिहार, यूपी, झारखंड, बंगाल के लोग, राजस्थान के लोग इसलिए इसमें जाना चाहते हैं क्योंकि इसमें कोई इंग्लिश की अलग से कंपटीशन नहीं होती है। तो ये काफ़ी अच्छा हो जाता है जिनका भी बैकग्राउंड इंग्लिश ना है, जो भी बिहार बोर्ड, स्टेट बोर्ड के हैं, सीबीएसई बोर्ड के नहीं हैं, तो उनके लिए थोड़ा आसान होता है। तो बहुत कैंडिडेट जो है उम्मीद कर रहे थे कि Railway की वैकेंसी आएगी। और हालांकि 2024 में इलेक्शन भी है, तो इलेक्शन के कारण भी वो वैकेंसी का सब लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। हालांकि वैकेंसी आई, लेकिन वैकेंसी में सीटों की संख्या काफ़ी कम रखी गई है, इसीलिए अभी इसमें आप देख सकते हैं कि हो सकता है कि सीटों की संख्या को इंक्रीज किया जाए, जैसे पिछली बार हुआ था। तो अभी कंफर्म ऐसा नहीं है कि सीटों की संख्या बढ़ेगी या घटेगी, तो जैसा होता है वो अपडेट हम आप लोगों के साथ शेयर कर रहेंगे। हालांकि सीटों की संख्या जो है इस बार बहुत कम है, तो अभी कुछ कैंडिडेट जो है इसका फॉर्म फिल भी कर चुके हैं और कुछ कैंडिडेट जो है फॉर्म अभी फिल नहीं किए हैं, इसी इंतज़ार में कि सीटों की संख्या बढ़ेगी। तो जोन वाइज हो सकता है कि सीटों की संख्या चेंज हो जाए, तो उसी रीज़न से अभी बहुत से कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप भी नहीं किए हैं। तो एडवर्टाइजमेंट से रिलेटेड वीडियो नेक्स्ट वीडियो में हम शेयर करेंगे। ये कुछ न्यूज़ था ALP vacancy से रिलेटेड, तो हमने सोचा आपके साथ साझा किया जाए। तो फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगता है तो अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।